इस दीपावली पे मीठा के साथ साथ ये कम मेहनत वाला mathri भी आप ज़रूर बनाएं। इसके लिए आप Anika Kitchen का ये वीडियो ज़रूर देखें।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Anika Kitchen में। मैं श्वेता आज आपके लिए लेकर आई हूँ namkeen mathri की recipe. ये बहुत अच्छा होता है खाने में। आप इस दीपावली पे अपने दोस्तों के लिए, अपने परिवार वालों के लिए मीठा के साथ साथ ये namkeen भी ज़रूर ट्राई करिए। सबको बहुत पसंद आएगा और बहुत कम टाइम में बनके तैयार हो जाएगा। चलिए मैं recipe शुरू करती हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।
mathri बनाने के लिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। आधा चम्मच यहाँ पे मैं जीरा डाल रही हूँ, आधा चम्मच इसमें मैं डालूँगी अजवाइन, साथ में मैं आधा चम्मच इसमें नमक डाल रही हूँ। इसके अलावा इसमें आप तीन से चार चम्मच रवा ज़रूर से ऐड करें, बारीक वाला रवा आप ऐड करें। और कुछ हरी धनिया को मैंने चॉप करके डाला है। अगर आप चाहते हैं तो इसमें कस्तूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका स्वाद बहुत अच्छा बनता है। साथ में मैंने हाफ कप के लगभग रिफाइंड ऑयल डाला है। आप इसे घी में भी बना सकते हैं। और इसे अच्छे से इन सब के बाद मिक्स कर ले। सब कुछ डालने के बाद जब आप इसे मिक्स करें तो आप बार-बार इसे चेक करके देखें। जब ये साथ में लड्डू की तरह बनने लगे तो समझ जाइए आपका ये mathri बनने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इसके बाद इसमें मैंने डाल दिया है चाट मसाला और हाफ इंच मैंने इसमें डाला है बेकिंग सोडा। इससे हमारा mathri बहुत ही खस्ता बन के तैयार होगा। इन सबको डालने के बाद हल्के हाथों से बस थोड़ी सी मिक्स करना है, बहुत टाइम हमें नहीं लगाना है। और हल्का हल्का पानी डाल के हमें एक सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। और इस डो को हमें बहुत ज़्यादा नहीं सानना है, जैसे हम आटा गूंदते हैं बिल्कुल उसकी तरह इसे नहीं गूंथना है। आप देख सकते हैं बहुत कम पानी में मैंने इसे एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर दिया है। और इसे बहुत ज़्यादा हम नहीं गूँथेंगे। इसमें कम पानी इसलिए लगता है क्योंकि इसमें हमने आधा कप की लगभग रिफाइंड ऑयल डाल दिया था। बीस मिनट का मैं इसे रेस्ट दूंगी। बीस मिनट के रेस्ट के बाद इसका ढक्कन हटा के हम इसे थोड़ा और मिक्स करेंगे। इसे गूंथना नहीं है, बस इसी तरह हल्के हाथों आप इसे मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे हम छोटी-छोटी पेड़ों में या लोइयों में काट लेंगे। बिना मेहनत का आप इसे बिना बेले बना सकते हैं। बिना मेहनत का तो नहीं, पर कम मेहनत में आप इसे बना सकते हैं। जैसे हम namkeen बनाते हैं तो उसे बेलना पड़ता है, इसको बेलने की ज़रूरत नहीं है। बस सारे लोइयों को हमें राउंड भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस हाथ से इसे चिपटा कर दीजिए, काफ़ी है। इससे ये namkeen mathri बहुत ही खस्ता और टेस्टी बन के तैयार होगा और आपका मेहनत भी बहुत ज़्यादा बचेगा। आप देख सकते हैं बिना बेले मैंने सारे mathri तैयार कर लिए हैं। इसमें बेलने की ज़रूरत नहीं है, आपका यहाँ पे बहुत सारा मेहनत बच जाएगा।
फिर कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और इसमें सारी mathri जो हमने बेल के रखी हैं वो डाल दूँगी एक साथ। आप चाहे तो कढ़ाई में और भी तेल डाल सकते हैं, पर तेल जो जल जाते हैं वो बार बार यूज में नहीं आते, इसलिए मैं इसे कम तेल में बना रही हूँ। और सारी मठरियों को मैंने इसमें डाल दिया है। जब भी आप mathri डालें तेल एकदम मीडियम गरम होना चाहिए, मीडियम गरम से भी थोड़ा सा कम होना चाहिए, तभी आप इसमें mathri डालें। गरम होने के बाद इसमें अगर आप mathri डालिएगा तो आपका mathri खस्ता नहीं बनेगा और जल जाएगा। आप पूरे टाइम फ्लेम को बिल्कुल लो रखें और सारा mathri डाल के हल्के हाथों से इसे आप पलट लें। इसे बार-बार नहीं पलटे, नहीं तो ये टूट जाएंगे क्योंकि ये काफ़ी खस्ता होता है। तो देखिए मैंने सारी mathri को इस तरह से बना लिया है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा सा कलर आया है इसमें। तो बहुत आसान है इस mathri को बनाना। तो इस दीपावली पे आप अपने घर वालों के लिए, अपने दोस्तों के लिए मीठा के साथ साथ ये namkeen mathri ज़रूर बनाइए। बहुत कम मेहनत लगता है इसे बनाने में और बेलने की भी झंझट नहीं होती है। तो चलिए आज को, आज का <laughs> आपको मेरा ये recipe कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सबको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।